हे गाइस, मैं हूं sachin Nigam और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Falcon And the Winter Soldier के सेकंड एपिसोड के बारे में। इतना अच्छा एपिसोड था, जॉन वॉकर मुझे काफी अच्छा लगा शुरू में, लेकिन एंड आते आते इसने अपनी औकात दिखाई दी और मुझे ऐसा लगा था कि जॉन वॉकर को एक मौका तो देना चाहिए कि भैया अच्छा कैप्टन अमेरिका शायद ये बंदा निकल सकता है। बट सेकंड एपिसोड को देखने के बाद में मेरे मन में बस एक ही बात आई कि ये बंदा कैप्टन अमेरिका के बनने के बिल्कुल भी लायक है ही नहीं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि सेकंड एपिसोड में हुआ क्या। हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam and let's begin this video. तो गाइस, एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखा दिया जाता है जॉन वॉकर जो कि अपने हाई स्कूल आया हुआ है। इसी हाई स्कूल के अंदर एक इनॉग्रेशन सेरेमनी रखी गई है जहां पर वर्ल्ड को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है कि नया कैप्टन अमेरिका कौन है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि शुरुआत में वो अपने हाई स्कूल में है और अपने लॉकर के पास वो जाता है जहां पर उसका नाम लिखा होता है जे डब्ल्यू। जे डब्ल्यू यानी जॉन वॉकर ऑब्वियसली। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बगल में उसके पास एक कैप्टन अमेरिका की नई यूनिफॉर्म भी है और मैं इस चीज को देख के बहुत ज्यादा शौक हो गया था। वो ये था कि फाइनली इसको इतनी जल्दी कैप्टन अमेरिका की यूनिफॉर्म कैसे मिल गई। मेरे हिसाब से हमारे जो यूएस गवर्नमेंट है उसने पहले ये चीज सोच ली थी कैप्टन अमेरिका जब रिटायर होंगे अब वर्ल्ड को हम एक नया कैप्टन अमेरिका देने वाले हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जॉन वॉकर है जो कि शुरुआत में हमें दिखाया जाता है। उसके बाद हमें उसकी गर्लफ्रेंड या फिर उसकी वाइफ दिखाई जाती है जो कि कहती है कि क्या तुम इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेने के लिए तैयार हो। तो यहाँ पे जॉन वॉकर उसका एक्सप्लेन करता है कि कैप्टन तो मैं पहले भी रह चुका हूँ क्योंकि वो यूएस मिलिट्री के अंदर एक तरह का पुलिस ऑफिसर है या फिर जवान हम कह सकते हैं, आर्मी पर्सन है। तो वो कहता है कि कैप्टन तो मैं ऑलरेडी रह चुका हूँ, लेकिन कैप्टन अमेरिका की जिम्मेदारी उठाना ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन उसकी जो वाइफ है, उसकी जो गर्लफ्रेंड है, वो उसको अश्योरेंस देती है कि तुम आराम से ये काम कर सकते हो। और उसके बाद हमें देखने को मिलता है एक नया साइड किक जो कि है हॉस्किंस। अब ये हॉस्किंस जो है ये बाद में पता चलेगा कि एक्चुअली में ये करने वाला है एक तरह से साइड कैरेक्टर का रोल। और कैप्टन अमेरिका के पास में जैसे Falcon था या फिर बकी बार्न्स था, ऐसे नए वाले कैप्टन अमेरिका के पास में हमारा बैटल स्टार होने वाला है। तो ये है एक नया सुपर हीरो जो कि एमसीयू के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया है। लेकिन ये सुपर हीरो भी कुछ खास अच्छा मुझे लगा नहीं है। वैसे एक बात बताओ, हर बंदे को ब्लैक साइड कैरेक्टर देना ही क्यों होता है? आयरन मैन का आपने रोडी दे दिया जो कि ब्लैक है, कैप्टन अमेरिका को आपने Falcon दे दिया जो कि ब्लैक है। तो मुझे ये चीज समझ में नहीं आती। I really hate that. उसके बाद हम देख सकते हैं कि जो हॉस्किंस है वो बोलता है हमारे नए कैप्टन अमेरिका यानी जॉन वॉकर से कि क्या तुम नर्वस हो रहे हो, नर्वस आ रही हो? तो बोलता है कि नहीं मैं नर्वस नहीं हूँ। लेकिन उन्होंने की बात के बाद में वो दोनों तैयार हो जाते हैं और यहाँ पे हमारा शो जो है वो शुरू हो जाता है। हम देख सकते हैं अगले सीन में दिखाया जाता है कि जॉन वॉकर यानी कि नए कैप्टन अमेरिका वापस उस भीड़ के अंदर आता है और काफी लोग सारे सारे एक्साइटेड हैं और काफी ज्यादा वो खुश है क्योंकि उनको एक नया कैप्टन अमेरिका मिल रहा है। अभी जो लोग हैं वो ये बात नहीं जानते हैं कि हमारे जो ओरिजिनल कैप्टन अमेरिका थे यानी कि हमारे स्टीव रॉजर्स, उन्होंने एक्चुअली में जो शील्ड थी वो Falcon को दे दी थी। ये पूरा का पूरा वर्ल्ड नहीं जानता है। और जब Falcon ने उस शील्ड को वापस किया तब उनको ऐसा लगा कि शायद जो है Falcon नया कैप्टन अमेरिका नहीं बनना चाहता। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सारे के सारे लोग खुश हैं क्योंकि उनको एक नया कैप्टन अमेरिका मिल चुका है। लोग तालियां बजा रहे हैं, खुश हो रहे हैं, गाने बज रहे हैं और काफी ज्यादा अच्छा मुझे सीन लगा। साथ ही साथ अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको दिखेगा गुड मॉर्निंग अमेरिका जो कि एक्चुअली में एबीसी का शो है। अब एबीसी और डिज्नी का आप जानती हैं वो सेम कंपनी है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं काफी अच्छा इस तरह का हमें देखने को मिला है गुड मॉर्निंग अमेरिका को लेकर।
हम देख सकते हैं इसी शो के ऊपर नए कैप्टन अमेरिका को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है वर्ल्ड से और सारे के सारे लोग जो है वो खुश है। यहाँ पर जो एंकर है वो भी पूछते हैं कि आपको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कैसी लग रही है। हमें पता चलता है कि एक्चुअली में जॉन वॉकर को ऑलरेडी यूएस गवर्नमेंट जो है वो ट्रेनिंग पर रख चुकी थी और बिहाइंड the scene clips के अंदर हम देख सकते हैं यूएस गवर्नमेंट ने उसको उसकी कैप्टन अमेरिका की शील्ड दे दी थी और वो उससे प्रैक्टिस कर रहा है। लेकिन अगर आप इन सीन्स को गौर से देखेंगे तो यहाँ पे हमें ऐसा लगता है, शायद अगर आप गौर से देखें तो इसके पास ऑलरेडी सुपर Soldier सीरम है, मेरे को ऐसा लगता है कि उसके पास है। लेकिन आगे शो में बताया गया है कि वो आराम से पिट गया सबसे, तो मेरे हिसाब से पता नहीं सुपर Soldier सीरम इसमें है भी या नहीं है। बट जो सीन्स हमें दिखाए गए हैं उससे तो यही पता चलता है कि वो आराम से प्रैक्टिस कर रहा है शील्ड के साथ में और वो शील्ड के साथ में काफी अच्छा भी है। और अगर आप गौर से देखेंगे तो उसे उसी तरह की यूनिफॉर्म पहन रखी है जो कि हमारे स्टीव रॉजर्स ने पहन रखी थी हमारे winter Soldier में। सो ये मुझे काफी अच्छा लगा। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि बकी यही चीज जो है वो टीवी पर देख रहा है और बकी इस चीज को देखने के बाद में बिल्कुल भी खुश नहीं है। और ट्रस्ट मी, मैं भी खुश नहीं था। जैसे ही फर्स्ट एपिसोड के अंदर इसका इंट्रोडक्शन हुआ था, भाई साहब मेरे मुंह से गालियां निकल रही थी क्योंकि कैप्टन अमेरिका को रिप्लेस करने के लिए इतना घटिया बंदा जो कि खुद अपने मोरल्स को करप्ट कर चुका है, जो कि लोगों के स्टैंडर्ड्स को अपने आप से कुछ नहीं समझता। और शो को हम आगे देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये अपने सामने किसी को भी कुछ नहीं मानता। तो काफी egoistic Captain America US government ने अपॉइंट किया है, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसके बाद हम देख सकते हैं हमें देखने को मिलता है हमारा Falcon, और Falcon जो है वो अपने फ्रेंड के साथ में जा रहा है वापस से कहां पे, फ्लैग स्मैशर्स के ग्रुप को देखने, और उसको दिखाई देता है कैप्टन अमेरिका is back. यहीं पे आता है हमारा बकी बार्न्स और कहता है कि तुझे शील्ड वापस नहीं देनी चाहिए थी, तुझे इसके ऑनर को करना चाहिए था और तुझे नया कैप्टन अमेरिका बनना चाहिए था। यहाँ पर Falcon उसे एक्सप्लेन करता है कि मैं कैप्टन अमेरिका बन जाता, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कैप्टन अमेरिका की जगह कोई नहीं ले सकता, और मुझे ये बात नहीं पता थी कि जो यूएस गवर्नमेंट है वो कैप्टन अमेरिका किसी और को बना देगी, और वैसे भी मेरे पास बहुत सारे मिशन अभी करने के लिए, तो मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। और अब मैं जा रहा हूँ उस मिशन को करने जहां पे मुझे फ्लैग स्मैशर्स के ग्रुप को पकड़ना है। ये वो बंदे हैं जो कि हमने फर्स्ट एपिसोड के अंदर देखे थे। उसके बाद थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट होता है और यहाँ पर जो है हमारा बकी उसको बोलता है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा, और यहाँ पे हमें उनका फर्स्ट मिशन दिखाई देता है। हम देख सकते हैं यहाँ पे दोनों प्लेन के अंदर है और ये सीन स्किप भी किया जा सकता था। हम देख सकते हैं Falcon जो है वो कूद जाता है विदाउट प्लानिंग प्लान, और यहाँ पे हमारा जो बकी है वो भी बिना पैराशूट के कूद जाता है और कहता है मैं आराम से लैंड कर जाऊंगा। पेड़ को पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन जमीन पर गिर जाता है, और तभी आता है हमारा रेड विंग, और जो हमारा बकी है वो उसे किलसता है, तो कहता है कि मेरे ऊपर से इसको हटा दो नहीं तो मैं इसको तोड़ दूंगा। उसके बाद हम देख सकते हैं दोनों जाते हैं एक अबेंडेंड वेयर हाउस में, जहां पर दोनों ये फील करते हैं कि यहां पर ही फ्लैग स्मैशर्स का पूरा का पूरा ग्रुप है। Falcon एक्सप्लेन करता है कि सारे के सारे फ्लैग स्मैशर्स यहीं पे है और दोनों में से कोई भी अटैक नहीं करेगा, पहले हम जानेंगे यहाँ पे वो कह रहा है, लेकिन बाकी बार बार बोलता रहता है कि चलो अटैक करते हैं अटैक करते हैं। और यहाँ पे हम देख सकते हैं हमें पता चलता है कि एक्चुअली में सारे के सारे जो कैरेक्टर हैं फ्लैग स्मैशर्स वाले वो देख लेते हैं कि बकी और हमारा सैम दोनों यहाँ पे है और वो अपनी जो गाड़ियां हैं वो पैक करके यहाँ से निकलना शुरू कर देते हैं। इसके बाद हम देख सकते हैं जो एक पर्सन है उनको ऐसा लगता है कि ये जो पर्सन है वो हॉस्टेज है, यानी ऑब्वियसली ये प्लान था, ये तो मैं वैसे ही समझ गया देख के। हम देख सकते हैं कि बकी और सैम जाते हैं उनके पीछे और यहाँ पर वो दोनों ट्रक का पीछा करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप गौर से देखना, बहुत ही मस्त सीन है।
जो Falcon है वो तो उड़ के आ रहा होता है, लेकिन जो हमारा बकी है वो इतनी स्पीड में भाग भाग के आता है और ट्रक को भी ओवरटेक कर देता है। यहाँ पे हमें पता चलता है कि इसके अंदर जो सुपर Soldier का सीरम था वो अभी भी एक्टिवेट है। जैसे वो ट्रक के अंदर घुसता है तो वहां पर उसको देखने को मिलता है हमारी लीडर, फ्लैग स्मैशर्स की लीडर जो कि प्ले कर रही है एरिन कैलीमैन। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वो इनोसेंट सी लड़की बनती है, लेकिन बाद में वो हंसती और बकी को मारती लात और बकी आके बाहर गिरता है। यहाँ पे गाइस मुझे ये चीज कंफर्म हो चुकी है कि मेरे हिसाब से यहाँ पर जो फ्लैग स्मैशर्स का ग्रुप है उनके पास सुपर Soldier सीरम है। अभी सुपर Soldier सीरम आया कहां से मुझे नहीं पता है। साथ ही साथ ये कुछ वैक्सीन्स को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से ये वैक्सीन भी शायद सुपर Soldier सीरम से बनी हुई हो सकती है, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पर ये जो चाहते हैं वो अपना ग्रुप को एक्सपैंड करना चाहते हैं, या फिर ये कोई वायरस भी हो सकता है, क्योंकि जो फ्लैग स्मैशर्स का ग्रुप है वो ये चाहता है कि जैसे ब्लिप के अंदर सारी की सारी दुनिया थी वैसे ही दोबारा से हो जाए। तो पहला गैस मेरे ये है इसके अंदर सुपर Soldier सीरम की वैक्सीन है। सेकंड गैस ये है इसके अंदर कोई वायरस है। हम देख सकते हैं उनकी फाइट होती है और बहुत ही अमेजिंग फाइट हो रही होती है, जहां पर हमारा बकी बांस और Falcon लड़ रहे होते हैं और काफी अच्छा सीन है। लेकिन उसी वक्त हमें देखने को मिलता है हमारा नया वाला कैप्टन अमेरिका जो कि हमारे हेलीकॉप्टर से कूदता है। और जैसे इसकी एंट्री हुई थी ना, मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, मतलब पता नहीं कुछ एक हीरो वाली फीलिंग जो होती है वो बिल्कुल भी नहीं आई। इसकी मदद करने के लिए हमारा नए वाले कैप्टन अमेरिका का साइड कैरेक्टर बैटल स्टार भी देखने को मिलता है, जो कि इन दोनों की मदद कर रहा है। यहाँ पर जब वो उनकी मदद करने के लिए आते हैं तो बकी और सैम बिल्कुल भी खुश नहीं है इस बात से। हम देख सकते हैं कि जो हमारा नया वाला कैप्टन अमेरिका है वो शील्ड का इस्तेमाल कर रहा है और बकी इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं है। उसको ऐसा लगता है कि जो शील्ड है उसको बिलोंग नहीं करती। दोनों की लड़ाई चलती रहती है, बहुत ही अमेजिंग फाइट है, काफी अच्छी फाइट है और मुझे काफी अच्छी लगी। लेकिन इससे बात पता चल जाती है कि कोई भी नहीं जीतने वाला है। ऑब्वियसली बकी और सैम तो बिल्कुल भी यहाँ पे जीतने नहीं वाले हैं। Falcon जो है वो बकी को बचा लेता है और साथ ही साथ जो नया वाला कैप्टन अमेरिका है वो अपनी शील्ड का इस्तेमाल करके जो ब्लैक गाय है उसका फ्रेंड यानी कि बैटल स्टार्स का साइड कैरेक्टर साइड किक उसको बचा लेता है और यहाँ पे जो इनका एक तरह से बैटल है वो खत्म हो जाता है। हम देख सकते हैं उसके बाद हमें देखने को मिलता है बकी और सैम आराम से जा रहे होते हैं, बात कर रहे होते हैं, लेकिन वैसी वक्त गाड़ी के अंदर बैठ के यूएस आर्मी गाड़ी के अंदर बैठ के नया वाला कैप्टन अमेरिका और उसका कैरेक्टर यानी कि बैटल स्टार साथ में आ जाता है। हम देख सकते हैं इनकी कैरेक्टर की बात होती है और वो दोनों इन दोनों के अंदर बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। ऑब्वियसली बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आएगा क्योंकि इन कैरेक्टर्स को यानी कि सैम और बकी को हम काफी समय से जानते हैं, लेकिन एकदम से नए कैरेक्टर लाना बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगा। हम देख सकते हैं जो नया वाला कैप्टन अमेरिका है जॉन वॉकर, वो इनको इन्वाइट करता है कि मेरे साथ बैठो बात करो, और वो बात करते रहते हैं। यहाँ पर पता चलता है कि जो नया वाला कैप्टन अमेरिका है बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक है और यहाँ पर एक पॉइंट पे तो वो हमारे बकी को असिस्टेंट भी बोल देता है, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा गलत है। उसके बाद हम देख सकते हैं कि हमें पता चलता है कि सैम और बकी जो है वो इन दोनों के साथ बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है काम करने के लिए, और मुझे भी ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये हॉस्किंस और जॉन वॉकर वाला जो बंदा है ये बिल्कुल भी सही इंटेंशन नहीं है इनके, और ये आने वाले एपिसोड्स के अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ करने वाले हैं। इतना ईगोइस्टिक कैप्टन अमेरिका मैंने आज तक नहीं देखा।
जब ट्रक के ऊपर फाइट हो रही होती है तो नया वाला कैप्टन अमेरिका यानी कि जॉन वॉकर अपनी गन का इस्तेमाल भी करता है और एक फ्लैग स्मैशर को गोली भी मार देता है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। हम ये बात ऑलरेडी जानते हैं कि एमसीयू के अंदर कोई ऐसा हीरो नहीं है जो कि किसी का कत्ल करता हो, लेकिन ये नया वाला कैप्टन अमेरिका जॉन वॉकर किसी बात की परवाह नहीं करता है। उसे लगता है कि मैं कैप्टन अमेरिका हूं तो जहां पर सबका जो है वो मेरा ऑर्डर ही चलेगा, यूएस गवर्नमेंट ने मेरे को अपॉइंट किया है तो जो मैं बोलूंगा वही हुक्म है और सबको ये बात माननी पड़ेगी, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसके बाद हम देख सकते हैं कि फ्लैग स्मैशर जाते हैं अपने हाइड आउट पे और जहां पर वो सारे के सारे डाटाबेस से अपना नाम जो है वो रिमूव कर रहे हैं क्योंकि उनको कुछ नया प्लान करना है और वो कुछ नया प्लान अपना करने में लग जाते हैं। उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है जहां पे बकी सैम को बोलता है कि मेरे को एक बंदे से तुम्हें मिलाना है और वो बंदा होने वाला है Isaiah Bradley, also known as Black Captain America. अब अगर ब्लैक कैप्टन अमेरिका के बारे में आप नहीं जानते हो तो मैं आपको बताता हूँ, स्टीव रॉजर्स को सुपर Soldier सीरम देने से पहले अमेरिकन गवर्नमेंट ने ब्लैक लोगों पर एक्सपेरिमेंट किए थे। लगभग 30 से 40 लोग थे जिनमें सारे के सारे मर गए थे, लेकिन एक बंदा बचा था जिसके अंदर सुपर Soldier उस वक्त भी था। और ये बात जब सैम को पता चलती है तो वो कहता है कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, तो बाकी कहता है कि मैं बिल्कुल भी बताना नहीं चाहता था या कुछ उसके पास कोई रीजन था। और हमें यही पता चलता है कि एक्चुअली में जब बकी हाइड्रा के लिए काम करता था तो उसको मारने के लिए हमें आइजिया ब्रैडली को ही भेजा गया था। हम देख सकते हैं हमारा फर्स्ट कैप्टन अमेरिका यानी स्टीव रॉजर्स से पहले भी एक कैप्टन अमेरिका था, and I truly respect him. उसके बाद उसको गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि तुम्हारे लोगों ने बहुत ज्यादा टॉर्चर किया है मुझ पे और मैं सिर्फ अपना काम कर रहा था, लेकिन मुझे देशद्रोही बताकर 30 साल के लिए जेल में डाल दे, क्या मेरे घर से निकल जाओ। और यहाँ पे सैम और बाकी बाहर आ जाते हैं और बाहर निकलने के बाद अगेन जो इस शो का मेन पर्पस है वो हमें देखने को मिलता है, यानी जैसे वो बाहर निकलते हैं आर्ग्यूमेंट कर रहे होते हैं, वहां पर दो पुलिस वाले आते हैं और पुलिस वाले आकर बकी को कुछ नहीं कहते, वो सीधा सैम पे अटैक करते हैं और बोलते हैं कि क्या ये बंदा आपको परेशान कर रहा है, तो बकी कहता है कि ये बंदा मुझे परेशान नहीं कर रहा है, क्या आप उनको जानते नहीं हो। और यहाँ पे गाइज मुझे बहुत ही अच्छा ये सीन लगा क्योंकि अगर आपने ध्यान नहीं दिया होगा तो फर्स्ट जो हमारा शो था हमारा मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में यानी कि वांडा विजन, वो डील करता था डिप्रेशन से, जो काफी अच्छा था। और ये जो शो है Falcon the winter soldier, ये डील कर रहा है रेसिज्म से और पॉलिटिक्स से, काफी अच्छा मुझे लगा। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो पुलिस वाले हैं वो सैम को हरास करने वाले ही होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है उसको पता चल जाता है कि एक्चुअली में तो Falcon है, तो पुलिस वाले उसको सॉरी बोलते हैं और आगे मूव ऑन कर जाते हैं। लेकिन बाकी को बोलते हैं कि आपने जो है अपने थेरेपी के सेशन जो है वो कंप्लीट नहीं किया, इसलिए आपको पुलिस अरेस्ट करने वाली है। ऑब्वियसली अगर आप ये बात जानते नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर कोर्ट मैंडेट कोई चीज होती है तो आपको उसको करना पड़ता है, और कोर्ट ने मैंडेट किया था कि बकी को जो है वो एक थेरेपी सेशन लेना चाहिए और बकी वो नहीं ले रहा था, इसलिए बकी को अरेस्ट कर लिया जाता है। उसके बाद हम देख सकते हैं उसी पुलिस स्टेशन के अंदर जो बकी की साइकाट्रिस्ट होती है वो आती है और वहां पे हम देख सकते हैं जॉन वॉकर भी आता है और जॉन वॉकर बोलता है कि जब तुम्हारा सेशन हो जाएगा, जब बात हो जाएगी तो बाहर आके मुझसे मिलना, मैं तुम दोनों से बात करना चाहता हूँ। इतना ईगो मैंने कभी भी नहीं देखा मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में जितना इस बंदे के अंदर अकेला है। मैं पर्सनली इसको हेट कर रहा हूँ, I don't know why. उसके बाद हम देख सकते हैं यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि किसी तरह से हमारी जो साइकाट्रिस्ट होती है वो उन दोनों को यानी कि बकी को और सैम को बहुत ज्यादा बात करवाती है और उन दोनों की जो ट्रू फीलिंग्स है वो बाहर निकलवाती है। बकी कहता है सैम को कि तुझे जो है कैप्टन अमेरिका की शील्ड वापस नहीं करनी चाहिए थी, तुझे उस मेंटल को अपना लेना चाहिए था। और सैम यहाँ पे ये कहता है कि मैं सिर्फ चाहता हूँ अपना काम करना, यहाँ से दूर चले जाना, मेरे को अपनी जिंदगी जीने दो और वगैरह वगैरह। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे जो है वो साइकाट्रिस्ट के आगे दोनों लड़ रहे हैं ताकि साइकाट्रिस्ट उनसे जल्दी फ्री हो जाए, उनको जाने दे, और मेरे ख्याल से ये झूठ है।
बाहर जैसे वो निकलते हैं दोनों तो हम यहाँ पे देख सकते हैं वो प्लान बनाते हैं कि आगे क्या करना है और वापस से हमें जॉन वॉकर देखने को मिलता है, जो कि जॉन वॉकर अब कुछ ऐसी बातें बोलने वाला है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। जैसे ही बकी और सैम बाहर निकलते हैं तो जॉन वॉकर उनको कहता है कि मेरे साथ मिलकर काम करो और अगर तुम मेरे साथ काम करोगे तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर जो सैम है वो ये कहता है कि तुम जो है वो गवर्नमेंट की नज़रों में रह के काम करते हो, हम कोई नज़रों में काम नहीं करते, हम रूल्स के खिलाफ जाके काम करते हैं और अगर तुम हमारे साथ काम करना चाहते हो तो तुम्हें भी रूल्स को नहीं मानना पड़ेगा, और जिससे जॉन वॉकर और बैटल स्टार एग्री नहीं करते। तो ऑब्वियसली अब इन दोनों की जो एनिमिटी है वो शुरू हो गई है, यानी Bucky and Sam versus John Walker and Battlestar. काफी अच्छी इनकी ये दुश्मनी होने वाली है मेरे हिसाब से। यहाँ पर जो हमारा नया वाला कैप्टन अमेरिका है यानी जॉन वॉकर, वो कहता है कि ये ठीक है, कोई मेरे साथ काम नहीं करना चाहते ठीक है, लेकिन मेरे रास्ते में मत आना। और लिटरली मैं बैठे बैठे ये डायलॉग अपने मुंह से पहले ही बोल दिया था क्योंकि मुझे पता था ये बंदा यही बोलने वाला है। इसके बाद बकी एंड सैम समझ जाते हैं कि ये जो बंदा है ये बिल्कुल अच्छा नहीं है और ये हमारी बातों को नहीं मानने वाला, चाहे हम किसी भी तरह से कुछ भी कर ले, लेकिन ये बंदा इस बात को नहीं समझेगा। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है फ्लैग स्मैशर्स का ग्रुप जो कि अपनी वैक्सीन को बाय प्लेन कहीं पर ट्रांसमिट करने वाले हैं और यहाँ पर जो एक बंदा है वो अपनी जान गंवा देता है क्योंकि पुलिस उसके पीछे आ जाती है। तो ये काफी अच्छा सीन है जिससे पता चलता है कि फ्लैग स्मैशर्स का जो ग्रुप है वो अपनी जो पुलिस है उनको रिबेल कर चुका है और वो चाहते हैं पुलिस को हराना यहाँ पे। तो काफी अच्छा सीन मुझे लगा। उसके बाद हम देख सकते हैं कि एपिसोड के एंड में जो सैम है वो बकी को एक्सप्लेन करता है कि हमारे पास कुछ ना कुछ तो हमें करना ही पड़ेगा, और हम देख सकते हैं कि दोनों इस कंक्लूजन पे आते हैं कि हमें अब मदद लेनी पड़ेगी जीमो की, और हमें दिखाई जाती है वो जगह जहां पर जीमो को कैप्टिव रख रखा है और यहाँ पे हमें डैनियल ब्रूल देखने को मिलते हैं एज जीमो, जो कि अभी फिलहाल जेल में है। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि एक्चुअली में जाके वो उनसे बात करने वाले हैं या फिर बकी और सैम मिलके जेल से इसको बाहर निकालेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली आप ये बात जानते हैं कि जब वो गवर्नमेंट की बात नहीं मानने वाले हैं तो गवर्नमेंट उनको किसी भी तरह से एक्यूज कर सकती है। तो शायद ये जेल तोड़ के इनको बाहर निकाले या फिर पैरोल पर या फिर किसी तरह से जो जीमो है उसको बाहर निकाला जाए। और ये था गाइस हमारा second episode of Falcon and the Winter Soldier. मैंने इस वीडियो के अंदर गाइज आपको हिडन डिटेल्स और ईस्टर एग नहीं बताए हैं क्योंकि उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। साथ ही साथ नए वाले कैप्टन अमेरिका ये कि जॉन वॉकर को गाली देने का मन कर रहा है ना, comment सेक्शन में देना जरूर। आपको एपिसोड कैसा लगा, थर्ड एपिसोड के अंदर आप क्या देखना चाहते हैं मुझे comment सेक्शन में जरूर बताना। और हाँ, जॉन वॉकर को गाली देने के लिए comment सेक्शन खुला है, खूब जाके गालियां दो, मेरे मन से भी निकल रही है। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.